बच्चों यह देखो आज आज आपको हम इतनी बड़ी बुक से कहानी पड़ना सिखाएंगे बहाती सरल तरीके से पहले आप आप बता इस बुक का नाम क्या है बिग बुक ठीक है अब अपने बिग बुक में आपको पहले ये दिखाएंगे कि इस पर बना क्या ये क्या है बेरी गुड और ये क्या है तो आपको मालूम है ये क्या लिखा है बताओ नहीं ये यहां पर लिखा क्या है ये चि डि य य च ऐसे नहीं ये देखो ये कौन साथ चर बनाएं और चापे चड़िये किसकी मात्रा चोटी की मातरा चड़िये और यहां पर यह ड़ा पर भी चोटी की मातरा चड़िये ठीक है और यह बना हुआ है यह और इस पर इस पर किसकी मातरा है इस पर बड़े आकी तो यह क्या हो गया चिडिया क्या हो गया बच्चों चिडिया तो आज हम चिडिया की कहानी आजम किसकी कहाने पड़ेंगे ठीक है तो देखो हम ये बुक है आपकी बिग बुक इसको खोलते हैं और आप सब लोग ध्यान से इसको देखो इसके चित्र को यहां पकड़ो तीप सिखा ऐसे नहीं दिवाल से यूं हाथ लगा लो ऐसे ही शब्वाश आप भी लगा लो दोन हाँ दिख रही है यह तो यह देखो यह क्या है चिडिया और यह आपको क्या दिख रहा है पानी यानि यह एक तालाब है क्या है तालाब अब आपको यह लिखा हुआ पढ़ना है हम आपको help करेंगे जैसा हम पढ़ेंगे आप बैसा उसको दोहराओगे हमारा अनकरण करोगे पीछे पीछे पढ़ोगे ठीक है जैसा हम बोलेंगे बैसा आप बोलोगे ठीक है? ओके? ए क एक च और चा पे छोटी की मात्रा होगे तो होगे ची और आपे छोटी की मात्रा तो होगे डी या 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 पे बढ़े आकी मात्रा है तो इसको कैसे पढ़ेंगे? या तो इस तरह से क्या होगे? चिडिया एक चिडिया ता ला ब जहां पर यह मात्रा लगी होती है उसको हम तेजी से बहुत जोड से जैसे ता पर आप की मात्रा लगी है तो क्या है? ता और ला पर आप की मात्रा लगी है तो क्या है? ला और यह क्या है? इस पर कोई मात्रा नहीं है तो आप इसे धीरे से पढ़ोगे ब तो ऐसे यह क्या हो गया तालाब मे मा पे एक ही मात्रा है और अंकी बिंदी है इसे पढ़ोगे मे पा न और ना पे बड़ी की मात्रा है तो यह क्या लिखा है पानी फिर पी यहाँ पर क्या लिखा है पाप पर बड़ी की मात्रा तो क्या हो गया पी और ना ना पर एकी मात्रा तो क्या हो गया ने पी ने गई बड़ी की मात्रा है ना तो क्या हो गया गई तो अब हमने आपको मात्रा लगा कर यह पढ़ाया अब हम एक साथ पढ़ा रहे हैं इसको द्यान से पढ़ो एक चिडिया ताला में पानी पीने गई समझ में आगया चलिए अब हम आते हैं अपने दूसरे पेज पर ठीक है अब बताओ इस दूसरे पेज पर क्या हो रहा है चिडिया पानी में दूब गई है गिर गई है ऐसे कर रहे हैं ना पंक पानी पानी पी पी ते पी ते ता पे एकी मात्रा है और पा पे बड़ी एकी मात्रा है तो क्या हो गया पी पी ते समय समय वह ता लाब तालाम में गिर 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 गापर छोटी की मात्रा है तो इसको कैसे पढ़ेंगे गापो गिर गई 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 अब इसको दुबाराची पढ़ेंगे पानी पी ते समय वह तालाम में गिर गई अब बेटा इसको पल्टो पेज को ऐसे हाँ आप इदर पकड़ो गुड अगला पेज देखो चिडिया पानी में डूम रही है और यह कौन आ गया बिल्ली चलो यहां देखते हैं क्या लिखा है पड़ेंगे ता बी बी अगैंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें बहाँ पर बड़ी की मात्रा है यह मात्रा बड़ी की है ना तो जिस अच्छर पर जो मात्रा होती है हम वैसे उसे बोलते हैं तभी वहां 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 एक बिल्ली आई पर चिडिया ने नापे एक ही मात्रा तो छे कैसे पड़ेंगेंगेंगें बिल्ली यह बिल्ली है ना इसमें दो लाः बनेंगें एक आधाला यह आधाला बनाएं देखरे होा है दंडा नहीं खिचा हुआ है और एक पूरा ला बना हुआ है और पूरे ला पर किसके मात्रा है बड़ी की किसके मात्रा है से मदद मदद जानतों क्या होता है सहायता हेल्फ चिडिया ने बिल्ली से मदद मांगी मांगी कहा लिखा ये रहा मांगी मदद मांगी बिल्ली ने कहा कहा ठीक ये ठाट हटे रहा है इस पर बड़ी की मात्रा चड़ी है और ये लिखा है क तो इसे कैसे पढ़ेंगे ठीक है हाँ पर आ की मात्रा चड़ी है दो मात्रा चड़ी है तो ये मात्रा किसकी है आ की है ठीक है ठीक है मगर मैं तुम्हें मां यहां पर देखो फिर से आजाव दरी मां मां पर एकी मात्रा है और अंकी बिंदी है इसे पढ़ेंगे मैं ये क्या लिखा है मैं तर ता पर छोटे उकी मात्रा है आदा मां है और हां है और इस पर एकी मात्रा है तो क्या हो गया तुम्हें खा उंगी, खा लूंगी नहीं, खा उंगी, खा उंगी, समझ में आया, एक बार इसको फिर से पढ़ें, चिडिया ने बिल्ली से मदद मांगी, बिल्ली ने कहा, ठीक है, ये लिखा है, ठीक है, मगर मैं तुम्हें काउंगी, ऐसा बोल लेए ना, बिल्ली में फालकर चिडिया से बात कर रही है, कर रही है, खेथी, तुम्हें बस्तु पर तुम्हें के इस से बोला है, मुझे मेरी मदद करो, ठीक, अब देखो जरा इदर क्या हो रहा है ये बिल्ली है पानी के अंदर और चिडिया कहा है पैटी है कहा पर बिल्ली की पीड पर चलो देखते हैं क्या लिखा है ठीक है चिडिया ने कहा हाँ खा लेना हाँ खा लेना एह बोलो सुन कर बिल्ली ने चिडिया को तालाब से बाहल निकाला इतना समझे मैं आया कि फिर से पढ़ू आ गया समझे है चिडिया ने कहा हाँ हाँ खा लेना बोलो इह सुनकर बिल्ली ने चिडिया को तालाब से बाहर बाहर नहीं बाहर देखो बाबक्री बनी है इस पर आकार रंदा है तो कैसे फड़ोगे बाहर निकाला बाहर निकाल नहीं है बिल्ली चिडिया को पीट पर बैठाल के बिल्ली बोली अब खालू देखो बिल्ली बाहर निकाल के ले आई चिडिया को अब बिल्ली चिडिया से कह रही है कि अब मैं खालू अब मैं खालू अब आगे देखो चिडिया क्या कहती है चिडिया ने कहा मुझे सूख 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 ना मतला तो गीली हो गई ना तालाव में थी तो गीली हो गई तो अब चिडिया कह रही है मुझे सूख जाने दो मुझे सूख जाने दो फिर खाना चिडिया ने क्या कहा मुझे सूख जाने दो फिर खाना बिली इंत यह अंकी बिंदी लगी है ना इसको हम आदे ना की तरह फटें गे कैसे इंत जान करते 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 कर तप चड़ी एक ही मात्रा तो क्या हो गया ते करते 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 सो गई देखो तो रही है बिल्ली ने दिमाग लगाया दिमाग बिल्ली ने क्या कहा मुझे सूख जा ले दो अरे सॉरी चड़ीया ने दिमाग लगाया क्या लगाया कि मुझे सूख जाने दो फिर खा ले ना है ना बिल्ली इंतजार करते करते सो गई बिल्ली सो गई पल्टो भाई हां क्या ओर आए आपर चिड्या उड़ती चिड्या उड़ाओ बच्यो इनकी तरफ कामरा करो चिडिया कैसे उड़ती है ऐसे ऐसे है ना तो चिडिया उड़ गई अब यहां देखो क्या लिखा है बैट जाओ चिडिया सूख कर फुर से उड़ गई चिडिया उड़ गई बिल्ली रह गई सोती अब देख रही है आके फाड़े पाड़े कहानी अच्छी लगी ताली बजाओ कल आपको एक और नई कहानी ऐसे ही पढ़ना सिखाएंगे हां बच्चों तो आपने कहानी तो पढ़ ली ठीक है अब हम आपका थोड़ा टेस्ट लेंगे यह जानेंगे कि भई आपको पढ़ना आया कितना आया आप बताओगे हमें बताओ यह क्या लिखा एं तेज बोलो चिडिया अच्छा अच्छा यह बताओ तालाब कहां पर लिखा है कोई बच्चा बताएगा आओ उदर से गुम के आओ फटा फटा फट काव्या काविया बताओ तालाब कहां पर लिखा है यह तालाब लिखा है ओमाइगा टा अर History पुए तालाब यह ना चलो बच पर- T इंजिका बताओ गौरी आप बताओ आजा पानी निखा है जल्दी आओ पहला अथ bağ नहीं लिएा करो पानी तलुम का बताओ गवर बुड अब आ हैंगी डोली डोली वटती आओ नहीं इस लिए पेज़़ पर बताओ इधर निडिकल नीचस निकल गाने पर लिखाई नहीं है इधर जो समय समय कोई बताएगा समय कोई नहीं नहीं लिखा हां समय कहां पर लिखा है उली हां समय गुड जाओ तालीब जा दो इनके लिए अब पेजपल दो ऐसे करते है नचीड अब आगे ऊई रितीक रिती का आ जाओ उधर से उधर से आओ पता बिल्ली एका लेखा एद रितिक बता है happens ि इनने आगे कासे नी पुर इनकल रिखा बिल्ली इस इस वाले में प्रवका देख हो बिल्ली बिल्ली ये लिखा है बिल्ली बिल्ली कहां लिखा है ऐसे उंगली रखो बिल्ली कहां लिखा है ये